हेलो एवरीवन, हम class 7 maths chapter 7 कर रहे थे जिसका नेम था comparing quantities, और ये स्ट्रिक्टली हम न्यू बुक के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। इसकी EXERCISE 7.1 हमने प्रीवियस वीडियो में कंप्लीट की थी। आज हम स्टार्ट करेंगे EXERCISE 7.2। EXERCISE 7.2 स्टार्ट करने से पहले कुछ कंसेप्ट्स हमें जानने होंगे, जैसे प्रॉफिट लॉस के, प्रॉफिट परसेंट लॉस परसेंट के, और साथ ही साथ कॉस्ट प्राइस सेलिंग प्राइस के। उसके बाद ही हम इस एक्सरसाइज को अच्छे तरह से समझ पाएंगे। तो ध्यान से समझिए। देखिए, जब भी मैं कोई भी प्रोडक्ट परचेज करता हूँ या फिर कोई भी जब कोई प्रोडक्ट परचेज करता है तो जिस प्राइस पर वो परचेज करता है वो प्राइस होती है कॉस्ट प्राइस। क्या होती है? Cost price. क्लियर? तो कोई भी सामान अगर हम परचेज करते हैं, जिस कॉस्ट में मैं परचेज करूंगा तो वो कॉस्ट प्राइस होगी। इसी तरह से अगर मैं कोई सामान या फिर कोई प्रोडक्ट बेचता हूँ, सेल करता हूँ, तो वो क्या होती है? Selling price. तो जिस कॉस्ट पर मैंने खरीदा कॉस्ट प्राइस, जिस कॉस्ट पर मैंने बेचा सेलिंग प्राइस। ठीक है, तो ये बात याद रखेंगे आप। अब सपोज करिए कि कोई प्रोडक्ट मैंने 100 रुपए का खरीदा, क्लियर, तो मेरी कॉस्ट प्राइस क्या होगी? 100 रुपीज। और वही प्रोडक्ट जो मैंने खरीदा 100 रुपए का, वो मैंने 120 रुपीज का सेल कर दिया, तो सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगी मेरी? 120। अब आप मुझे बताओ, मुझे प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ? क्योंकि मैंने 100 रुपए में खरीदा और 120 रुपीज में बेच दिया, तो कम में मैंने खरीदा और ज़्यादा में मैंने बेच दिया, तो इससे मुझे साफ-साफ पता चल रहा है कि मुझे क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। क्लियर? क्योंकि मैं खरीद कम में रहा हूँ, बेच ज़्यादा में रहा हूँ। ठीक है, तो ये कॉमन सेंस वाली बात है, ये आपको समझनी होगी। तो इधर से हमें पता चलता है कि अगर SP means selling price मेरी ग्रेटर हो कॉस्ट प्राइस से, क्लियर, अगर मैं बेचूं ज्यादा में खरीदूं कम में, तो मुझे क्या होता है, मुझे प्रॉफिट होता है। ठीक है, तो मुझे क्या होगा, प्रॉफिट। इधर से मेरा एक फॉर्मूला बन जाएगा प्रॉफिट का, वो क्या बनेगा देखिए, profit is equals to, profit is equals to क्या हो जाएगा, SP minus CP। Clear, SP minus CP means selling price minus cost price जो होता है वो फॉर्मूला होता है मेरा प्रॉफिट का। क्लियर? अब इसी सिचुएशन में अगर मैं देखूं तो मुझे प्रॉफिट कितने रुपए का हुआ था, मैंने 100 रुपए की चीज खरीदी थी और 120 में बेच दी थी, मतलब 120 माइनस 100, तो मेरे पास कितने रुपए का प्रॉफिट हो गया था, मुझे 20 रुपीज का प्रॉफिट हो गया था। ठीक है, ये प्रैक्टिकल सिचुएशन से आपको कोरिलेट करके देखना पड़ेगा। क्लियर? तो एक हमने फॉर्मूला पढ़ा प्रॉफिट का, जो कि होता है एसपी माइनस सीपी, और प्रॉफिट होता कब है मुझे? जब मेरा एसपी ज्यादा हो सीपी से। क्लियर? थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा, बाकी है बहुत इजी कंसेप्ट। अब सेकंड सिचुएशन पे आते हैं हम कि सपोज करो मैंने कोई प्रोडक्ट हंड्रेड रुपीज का सपोज खरीदा, क्लियर, तो कॉस्ट प्राइस हंड्रेड हो गई, फिर मैंने उसको बेच दिया सेवेंटी रुपीज पे, ठीक है, तो सेलिंग प्राइस कितनी हो जाएगी मेरी? सेवेंटी रुपीज। खरीदा मैंने ज्यादा में लेकिन बेच दिया मैंने कम में, तो आप बताओ मुझे प्रॉफिट होगा या लॉस होगा? डेफिनेटली मुझे लॉस होगा। क्यों होगा लॉस? क्योंकि मैंने कम में बेची है ना, मैंने खरीदी ज्यादा में थी और बेच कम में दी है, तो मुझे लॉस हो चुका है। क्लियर? तो इधर से हमें पता क्या चलता है कि अगर कॉस्ट प्राइस ज्यादा हो और सेलिंग प्राइस कम हो तो मुझे लॉस होता है। क्लियर? तो यहाँ से हमारे पास लॉस का क्या क्राइटेरिया समझ में आ गया मुझे कि अगर CP is greater than SP तो मुझे क्या होगा, हमेशा लॉस होगा। क्लियर? और यहाँ से हमें लॉस निकालने का क्या फॉर्मूला पता चल गया, सीपी माइनस एसपी, खरीदा ज्यादा में बेचा कम में, तो मुझे लॉस हो जाएगा। तो this is the formula for loss. ठीक है, याद रखिएगा। दो क्राइटेरियाज हमने पढ़ लिए हैं कि एक आ, कब होगा हमें लॉस और दूसरा लॉस हम निकालेंगे कैसे। अब इस कंडीशन में अगर मुझे लॉस निकालना हो तो मैं कैसे निकालूंगा? देखिए लॉस इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, सीपी माइनस एसपी। खरीदा था मैंने सौ रुपये में तो सीपी की जगह हंड्रेड लिख दिया और बेच दिया मैंने सेवेंटी में, तो एसपी की जगह मैंने सेवेंटी लिख दिया, तो लॉस हो गया मुझे थर्टी रुपीज़ का। क्लियर? थर्टी रुपीज़ का मुझे लॉस हो गया। तो आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। अब एक और क्राइटेरिया इसमें बन जाता है मेरा प्रॉफिट परसेंट और लॉस परसेंट का। क्लियर? तो ये भी हम यही सीख भी लेते हैं। यहाँ देखिए साइड में लिख रहा हूँ प्रॉफिट परसेंट। प्रॉफिट परसेंट को हम ऐसे करते हैं, प्रॉफिट परसेंट होता है हमारा, प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला होता है profit upon CP into hundred. Clear? Profit upon CP into hundred, ये होता है मेरा प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला। अब अगर हमारे पास प्रॉफिट दिया ना हो तो हम क्या निकालेंगे, प्रॉफिट हम एक तरीके से और निकाल सकते हैं ना, एसपी माइनस सीपी। तो इस वजह से प्रॉफिट परसेंट का मेरा एक और फॉर्मूला बन जाता है। प्रॉफिट परसेंट को देखिए, प्रॉफिट को मैं क्या लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ, एसपी माइनस सीपी। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा direct SP minus CP upon CP, तो हमारा चलिए आ रहा था इंटू हंड्रेड। क्लियर? तो प्रॉफिट को मैं दो तरह से लिख सकता हूँ, तो मैंने ये प्रॉफिट परसेंट को फॉर्मूला आप इन दो तरीके से भी लिख सकते हैं। Clear? In the same manner अगर हम मुझे लॉस परसेंट निकालना हो, अगर मुझे लॉस परसेंट निकालना हो तो लॉस परसेंट कैसे निकालेंगे आप, loss upon CP into hundred. Clear, loss upon CP into hundred. और एक और तरीका है निकालने का, वो तरीका क्या है लॉस परसेंट निकालने का? अगर मेरे पास लॉस की डायरेक्ट वैल्यू ना दी हुई हो, अगर मुझे सीपी और एसपी दिया हुआ हो, तो इस लॉस की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, CP minus SP upon CP into hundred. Clear, तो इस तरह से मेरा लॉस परसेंट निकल आएगा। तो इस तरीके से मुझे काफ़ी सारे क्राइटेरिया समझ में आ चुके हैं। क्लियर, ये आपको बनने चाहिए। अगर अभी भी कोई दिक्कत हो रही हो तो आप एक बार और रिमाइंड करके मीन्स वापस से ये वीडियो देखेंगे मीन्स स्टार्टिंग से, तो आपको और अच्छे से क्लियर होगा। क्लियर, अब हम आ जाते हैं बच्चों क्वेश्चंस पर। क्लियर, तो अब आपको कंडीशन बहुत अच्छे से क्लियर होगी। ये क्वेश्चन नंबर वन है, इसमें लिखा हुआ है tell what is the profit और loss in the following transactions, also find profit percent और loss percent in each case. कह रहे हैं कि पहले तो बता दो कितना प्रॉफिट कितना लॉस हुआ, या फिर प्रॉफिट हुआ लॉस हुआ। उसके बाद हमें ये भी निकालना है कि प्रॉफिट परसेंट क्या है, लॉस परसेंट क्या है। क्लियर, तो ए पार्ट में अगर हम देखेंगे तो इसमें लिखा हुआ है gardening shares brought for 250, मतलब इन्होंने 250 में खरीदे गार्डनिंग शेयर्स और उसको सोल्ड कर दिए 325 में। तो यहाँ पे मेरे को ए पार्ट QUESTION1 का ए पार्ट EXERCISE 7.2, इसमें कॉस्ट प्राइस दे दी है 250 रुपीज़ की, ठीक है, और सेलिंग प्राइस जो दे दी है वो है मेरी 325 रुपीज़ की। क्लियर, तो साफ-साफ मुझे पता चल रहा है कि मैंने खरीदा कम में है, है ना, और बेचा हमने ज़्यादा में है, और जब मैं ज़्यादा में बेचता हूँ तो मुझे प्रॉफिट होगा। क्लियर, तो यहाँ पे तो सिंस, इसको लिखने का तरीका ये है, since S P is greater than C P therefore it's a profit, है ना, तो यहाँ पे हम लिख देंगे प्रॉफिट। अब प्रॉफिट हुआ कितने का है, प्रॉफिट हुआ कितने का, प्रॉफिट का हमने फॉर्मूला क्या पढ़ा था, S P minus C P. S P कितना है 325 और सी पी कितना है 250। ये एस पी और ये सी पी। क्लियर, ए पार्ट में ये लिखा हुआ है। अब इन दोनों को माइनस कर देंगे, 325 में से मुझे माइनस करना है 250 को, तो 5 माइनस जीरो फाइव हो जाएगा, 2 का बन जाएगा 12, 12 में से 5 जाएगा तो 7, है ना, और ये 3 का बन जाएगा 2, 2 में से 2 गया 0, तो 75 रुपीज का मुझे क्या हो चुका है, प्रॉफिट। ठीक है, अब ये तो मेरा प्रॉफिट आ गया। अब प्रॉफिट परसेंट भी बोला था इन्होंने निकालने के लिए, तो चलो हम प्रॉफिट परसेंट निकालते हैं। तो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है, प्रॉफिट Profit upon CP into hundred, ये होता है मेरा प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला। क्लियर? तो प्रॉफिट तो अभी अभी हमने निकाला जो कि था सेवेंटी फाइव रुपीज़ का प्रॉफिट था मेरे लिए। कॉस्ट प्राइस कितने रुपए में मैंने वो चीज़ खरीदी थी, टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में। तो यहाँ पे मैं क्या लिख दूंगा नीचे टू हंड्रेड फिफ्टी और मल्टीप्लाई कर दूंगा किससे, हंड्रेड से, इंटू हंड्रेड। इसको सॉल्व करेंगे आंसर आएगा। सबसे पहले हम एक जीरो से एक जीरो नीचे वाला और ऊपर वाला काट देंगे। इसी के साथ साथ ट्वेंटी फाइव की टेबल में सेवेंटी फाइव भी आता है। क्लियर? तो ट्वेंटी फाइव बन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव। आप चाहें तो डायरेक्ट मल्टीप्लाई करके और फिर ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर सकते हैं, सेम आंसर आएगा। इसके बाद मेरे पास बच रहा है ऊपर थ्री और ये वाला टेन। क्लियर? थ्री टेन जा होता है मेरा थर्टी, तो थर्टी परसेंट मेरे को क्या हो गया है, प्रॉफिट हो गया है। फर्स्ट कंडीशन में थर्टी परसेंट मुझे क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ। अब हम करते हैं इसका सेकंड वाला पार्ट। आपको कुछ इस तरीके से ही करना है, है ना। पहले आपको निकालना है सीपीएसपी, फिर आपको चेकआउट करना है कि सीपी बड़ी है या एसपी बड़ी है, उस बेसिस पर आपको प्रॉफिट और लॉस का पता चलेगा। और उसके बाद अपन को क्या करना है, प्रॉफिट और लॉस परसेंट निकाल देना है। अब बी वाले पार्ट में देखो क्या है, a refrigerator brought for twelve thousand and sold at thirteen thousand five hundred. बारह हजार रुपये का खरीदा, तेरह हजार पाँच सौ रुपये का मैंने क्या कर दिया, उसको बेच दिया। तो कॉस्ट प्राइस हो गई मेरी ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ और एसपी हो गई मेरी thirteen thousand five hundred rupees. Clear? तो साफ साफ पता चल रहा है कि मैंने बेचा ज़्यादा में, since SP is greater than CP therefore it's a profit. साफ साफ पता है मुझे प्रॉफिट हो गया ये तो, ठीक है। अब प्रॉफिट हुआ कितने का, कैसे निकालेंगे हम, एसपी माइनस सीपी करके। अब एसपी है मेरा thirteen thousand five hundred minus twelve thousand, clear, क्योंकि बारह हजार रुपये की मैंने वो चीज खरीदी थी। क्लियर? तो यहाँ से इसको थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में से ट्वेल्व थाउजेंड माइनस करूंगे तो वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड आ जाएगा। तो कितने रुपए का प्रॉफिट हुआ मुझे, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। बट मुझे यहाँ पे प्रॉफिट परसेंट भी निकालना है, तो प्रॉफिट परसेंट का क्या फॉर्मूला होता है, profit upon C P into hundred. मैं पी बस लिख रहा हूँ, आप प्रॉफिट भी लिख सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब प्रॉफिट तो मुझे पता है फिफ्टीन हंड्रेड का हुआ है, तो मैं प्रॉफिट की जगह क्या लिख दूंगा, फिफ्टीन हंड्रेड अपॉन सी पी। कितने रुपए की मैंने वो चीज़ खरीदी थी, तो देख रहे हैं हम कि ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ की हमने वो चीज़ खरीदी थी, तो मैं यहाँ पे ट्वेल्व थाउजेंड लिख देता हूँ और इंटू हंड्रेड है ये एज it is हम लिख देंगे। क्लियर? इसको सॉल्व करेंगे तो पहले तो मैं नीचे वाले दो जीरो और ये हंड्रेड के दो जीरो ये काट दूंगा, फिर ये एक जीरो ये ट्वेल्व के बाद वाला और एक फिफ्टीन हंड्रेड का एक जीरो काट दूंगा। तो इससे मेरे पास आएगा क्या, one five zero upon twelve. Clear? अब इसको हम क्या कर लेते हैं, सॉल्व करेंगे। सॉल्व करेंगे तो हमारे पास देखिए क्या आएगा, इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप एक काम कर सकते हैं कि डायरेक्ट डिवाइड ही कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वन फाइव जीरो और ट्वेल्व, ठीक है। तो ट्वेल्व वन जा हमारा हो गया ट्वेल्व, फिफ्टीन में से ट्वेल्व माइनस करेंगे तो आ जाएगा हमारा थ्री, जीरो नीचे आ जाएगा, ट्वेल्व टू जा हो जाएगा हमारा ट्वेंटी फोर, इसके बाद थर्टी में से ट्वेंटी फोर माइनस करेंगे तो सिक्स आ जाएगा, यहाँ पे लग जाएगा पॉइंट, उसकी वजह से नीचे हम लिखाएंगे जीरो, और ट्वेल्व फाइव जा होता है हमारा सिक्सटी, क्लियर। तो रिमाइंडर कुछ नहीं बचा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव हमारा आंसर आया। तो इसको जब मैंने डिवाइड किया तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट मुझे क्या हो चुका है, प्रॉफिट। प्रॉफिट कितना हुआ मुझे, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। तो इस तरह से बच्चों हमारा क्या हो गया, बी वाला पार्ट भी कंप्लीट। अब हम करते हैं इसका सी वाला पार्ट। अब देखो ध्यान से, देखिए सी पार्ट में लिखा हुआ है a cupboard bought for two thousand five hundred and sold at three thousand. खरीदा टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड में और बेच दिया थ्री थाउजेंड में। तो अगेन यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है कि प्रॉफिट ही हो रहा है क्योंकि उसने कम में खरीदा है। सी पार्ट है ये, कॉस्ट प्राइस तो उसकी है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ की और सेलिंग प्राइस कितनी है थ्री थाउजेंड रुपीज़ की, ठीक है। तो यहाँ पे S P is greater than C P है, इसका मतलब क्या है, ये प्रॉफिट है। अब प्रॉफिट कितने का है ये निकालने के लिए हम क्या करेंगे, प्रॉफिट निकालने के लिए S P minus C P हो जाएगा। एस पी कितना है हमारा थ्री थाउजेंड है, क्लियर, और सी पी कितना है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड है। थ्री थाउजेंड में से टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड माइनस करेंगे तो हमारा आ जाएगा फाइव हंड्रेड, क्लियर। पाँच सौ रुपये का उसको प्रॉफिट हो गया। अब मुझे प्रॉफिट परसेंट भी निकालना है। प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला है profit upon C P into hundred. Profit मुझे हुआ है फाइव हंड्रेड का, कॉस्ट प्राइस कितनी है मेरी टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, तो यहाँ पे टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड लिख देते हैं और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से। अब इसको सॉल्व करने का तरीका क्या है कि टू जीरो और टू जीरो मैं पहले ये काट देता हूँ। इसके बाद मेरे पास क्या बच रहा है फाइव हंड्रेड अपॉन ट्वेंटी फाइव। इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, ये मेरा प्रॉफिट परसेंट आ रहा है ट्वेंटी फाइव और फाइव हंड्रेड, इनको आप चाहें तो डायरेक्ट ऐसे डिवाइड भी कर सकते हैं और डायरेक्ट भी आप कर सकते थे। तो ट्वेंटी फाइव टू जा होता है मेरा फिफ्टी, तो ये मेरा पूरा कैंसिल आउट हो गया और ये एक जो जीरो बचा है मेरा क्या चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा ट्वेंटी परसेंट, जब मैंने इसको डिवाइड किया तो। तो सी वाले पार्ट में प्रॉफिट परसेंट कितना आ गया मेरा ट्वेंटी परसेंट, क्लियर। सी पार्ट भी हो चुका है। अब हम करते हैं डी वाला पार्ट। देखिए डी वाले पार्ट में क्या लिखा हुआ है, a skirt bought for two hundred fifty and sold at one fifty, खरीदा दो सौ पचास में, बेच दिया वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में। तो डी पार्ट में कॉस्ट प्राइस है मेरी टू फिफ्टी और सेलिंग प्राइस है मेरी 150। तो साफ साफ मुझे दिख रहा है कि ज़्यादा में मैंने खरीदा है, बेचा मैंने कम में है, तो मुझे क्या हुआ है, लॉस हुआ है। अब लॉस हुआ कितना है, तो लॉस निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सी पी माइनस एस पी, खरीदा ज़्यादा में बेचा कम में। क्लियर? <clears throat> वन मिनट, हाँ, अब इसको सॉल्व करने के लिए सी पी की वैल्यू कितनी है, 250, तो हम सी पी की जगह 250 लिख देंगे, एस पी की जगह 150 लिख देंगे, दोनों को माइनस कर देंगे तो आ जाएगा 100। सौ रुपये का मुझे क्या हो चुका है, लॉस हो चुका है। अब लॉस परसेंट भी निकालना पड़ेगा, तो लॉस परसेंट निकालने के लिए क्या होता है, loss upon C P into hundred. ये हमने ऑलरेडी फॉर्मूला पढ़ चुका है। लॉस हुआ है मुझे सौ रुपये का, खरीदा था मैंने टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का, तो सी पी की जगह 250 कर देंगे हम यहाँ पे, तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पे 250, क्लियर, और इंटू हंड्रेड। अब हम क्या करेंगे, इसको हमें सॉल्व करना है, तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप क्या कर सकते हैं कि ये जीरो से ये जीरो हमने कैंसिल कर दिया। अब हम जानते हैं कि 25 और 100, ये वाला 25 और ये वाला 100 दोनों सेम टेबल में आते हैं, जो कि 25 वाली टेबल, तो 25 बन जाए 25, 25 फोर जा होता है 100, तो हमारे पास क्या वैल्यू बच रही है ऊपर, 4 इंटू टेन, क्लियर। तो 40 परसेंट, फोर टेन जा क्या होता है 40, तो 40% मुझे क्या हो चुका है लॉस, उस स्कर्ट पर 40% हमें क्या हुआ लॉस। तो हमने लॉस परसेंट भी निकाल दिया, लॉस भी निकाल लिया, ये कंडीशन भी बता दी कि लॉस वाली कंडीशन है, क्लियर। और यहाँ पे एक चीज और लिख सकते हैं, यहाँ पे, अ, C P greater than S P था, इस वजह से हमें क्या हुआ ये लॉस हुआ। तो बच्चों हमारा QUESTION1 हो चुका है कंप्लीट। इसके बाद देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर 2 नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ये जरूर है कि फर्स्ट वाली कंडीशन, ये जो हमने पढ़ा है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझने पर ही आपको पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट अच्छी तरीके से समझ में आएगी। तो ये ध्यान से समझें, एक बार और वीडियो रिवाइंड करके देखें, क्लियर। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 2 नेक्स्ट पार्ट में। सारी वीडियोस की लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट की लिंक पर क्लिक करेंगे, कंप्लीट चैप्टर एक साथ ओपन हो जाएगा। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, बाय।